तो दोस्तों, आज आप एक जादू देखेंगे Mural Art का। पूरी वीडियो को ध्यान से सीखिएगा, एक एक चीज़ को मैं क्लियरली बताने वाली हूँ। तो चलिए चलते हैं।
Friends, welcome back to my channel Art Factory PD. Friends, आज मैं dupatta painting तो आप सभी के लिए लेकर आई हूँ, लेकिन आज है आप सभी के लिए एक सरप्राइज़। उसमें मैंने golden colour यूज़ किया है, लेकिन golden colour जो हमारा रेडीमेड आता है ना, उससे बहुत ज़्यादा shine है, बहुत प्यारा लग रहा है। और किस तरह से मैंने इस golden colour को और भी ज़्यादा shine दी है, ये आप इस वीडियो में देखेंगे। अरे हाँ, हम बात कर रहे थे दुपट्टे की, तो आज का dupatta बहुत स्पेशल है, बहुत मॉडर्न है और आ, मुझे मालूम है कि सबको बहुत पसंद आने वाला है। dupatta है Mural Art का, यानी कि आज मैंने दुपट्टे पर Mural Art की है और ईजीएस्ट तरीका आप सभी के लिए लेकर आई हूँ। सो पूरी वीडियो में मेरे साथ बने रहिएगा। सारे tips and tricks को फॉलो करने के बाद ही आप इसको फाइनल वर्क दीजिएगा, तभी आपका dupatta, saree या सूट जो भी बनाएंगे वो बहुत ब्यूटीफुल बनेगा। तो सो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। और वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले एक बात मैं आपको कहना चाहती हूँ कि वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर latest वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक आए। तो चलिए वीडियो में देखते हैं।
सो फ्रेंड्स, चलिए हम सबसे पहले कलर्स ले लेते हैं। तो चलिए करते हैं शुरुआत। हमने ये ली है हमारी pallate और आज हम pallate का यूज़ किस तरह से करेंगे वो आप देखिए। मैं इस pallate का साइज़ ले रही हूँ, इसमें मैं कलर नहीं ले रही हूँ आज। सो आप देखिए, मैं एक चॉक की हेल्प से एक जो रेक्टेंगल है वो मैं ड्रॉ कर रही हूँ और हमें इससे ज़्यादा कोई ड्राफ्टिंग चाहिए भी नहीं। तो ये देखिए, इस तरह से हमने ले लिया और कलर आज मैं pallate में नहीं, हमारी इस प्लेट में ले रही हूँ क्योंकि pallate का यूज़ मुझे मेजरमेंट्स के लिए चाहिए था। हम बार-बार मेजर करते या फिर हम किसी और चीज़ पर लगाते या हम बार-बार हमें परेशान होना पड़ता, उससे अच्छा कि मैंने एक स्क्वायर बॉक्स लिया, रेक्टेंगल बॉक्स, स्क्वायर बॉक्स कुछ भी आप ले सकते हैं और उसी का एक प्रॉपर साइज़ ले लिया ताकि मेरा जो dupatta है इस पर अलग-अलग कुछ भी ना हो, मतलब अलग-अलग साइज़ ना हो, थोड़ा छोटा बड़ा भी ना हो, एक प्रॉपर साइज़ से हम बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से जो है ना हमारा dupatta कंप्लीट करें। तो मैं ये ब्लैक कलर यूज़ कर रही हूँ, एज it is मत कीजिएगा फ्रेंड्स, आपकी ब्रश भी मूव नहीं होगी। तो मैंने पानी इसमें ऐड किया है और उसके बाद पूरे रेक्टेंगल में हम ये कलर कर देंगे। अब देखिए golden colour का जादू। मैं मेरा golden colour ये फैब्रिका का यूज़ कर रही हूँ और इसमें ऐड कर रही हूँ मेरी गोल्ड डस्ट और साथ में fabric मीडियम। सो फ्रेंड्स, हम golden डस्ट में मीडियम ऐड करके भी कलर बनाते हैं, लेकिन इससे जो हमारी शेड है ना बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनने वाली है। आप देखेंगे भी डिफरेंस भी मैं अभी आपको दिखाऊंगी। सो इस तरह से भी ट्राई करके देखिएगा, ये भी एक एक्सपेरिमेंट है। और आप देख रहे हैं दोनों शेड से अलग हमारा कलर बना है। मैंने आपको गोल्ड डस्ट की भी शेड दिखा दी, आपको golden colour की भी शेड दिखाई। अब मैं इस पर कुछ ड्रॉ नहीं कर रही हूँ, जस्ट फ्रीली, बिल्कुल फ्रीली जो मेरा मन करता है वही मैं इस कर रही हूँ। सो मैं कुछ शेप्स यहाँ ड्रॉ करूँगी तो देखते हैं क्या ये बनता है और किस तरह से बनता है। क्या आप समझ सकते हैं कि मैं कुछ शेप्स बना रही हूँ यहाँ और क्या बनाने की कोशिश कर रही हूँ, ये तो आपको वीडियो के लास्ट में ही पता चलेगा। इस तरह से golden colour को मैं अप्लाई कर रही हूँ। हमें और कोई कलर नहीं चाहिए फ्रेंड्स, आप सिर्फ golden और ब्लैक कलर से भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा मैंने ना वाइट कलर का भी यूज़ किया है इसमें। कहाँ यूज़ किया है, कैसे यूज़ किया है वो तो अभी आपको आने वाले जो हमारी वीडियो का पार्ट है ना उसमें दिखेगा और उसी में पता चलेगा। यहाँ तो जस्ट मैं सिंपली golden colour use कर रही हूँ। सो आप कोई भी शेप ले लीजिए, किसी भी तरह की शेप्स ले लीजिए और इसी तरह से बनाइए और बहुत प्यारा लगता है ये Mural Art. दुपट्टाज पर बहुत मॉडर्न टच आता है, बहुत और इजी भी है। जिसको नहीं भी painting आती ना वो भी बहुत इजीली बहुत अच्छे से ये painting वर्क कर सकता है और बहुत जल्दी बनता है। आप यकीन मानिए एक घंटे में आपका dupatta बन भी जाएगा और सूख भी जाएगा और आप उसको यूज़ भी कर लेंगे। सो मुझे जो है ना अभी तक फ्लोरल किया है, ज्योमेट्रिकल किया है, बहुत कुछ किया है, लेकिन इस तरह का कोई आर्ट मेरे चैनल पर था भी नहीं और I think YouTube पर भी नहीं था। सो मैं कुछ अलग और इजी आप सभी के लिए लाना चाह रही थी, सो इसीलिए मैं आज आप सभी के लिए ये लेकर आई हूँ। तो आप देख रहे हैं मैं शेप्स पर शेप्स बना रही हूँ। दो शेप हमारी यहाँ बन चुकी है। क्या क्या मैं इसमें शेप बनाऊंगी ये आप जो है ना ध्यान से देखते रहिएगा, क्योंकि तभी आपको जो डिटेल है ना वो अच्छे से समझ में आएगी। तो यहाँ देखिए मैंने ये शेप बनाई है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे आगे पीछे हो भी जाए तो कोई बात नहीं, आप ठीक कर सकते हैं, उसका साइज़ घटा बढ़ा कर आप ठीक कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमारी बनी तीन शेप। तो कितनी शेप में हमारा डिज़ाइन कंप्लीट होगा तो चलिए काउंट करेंगे। और ये है हमारी फोर्थ शेप, और फोर्थ शेप भी हम जो है ना बस golden colour को ले रहे हैं और कर रहे हैं। कोई आउटलाइनिंग का झंझट नहीं है, कोई आपको ब्रशेस चेंज करने का झंझट नहीं है, कोई भी आपको शेडिंग मर्जिंग किसी भी स्ट्रोक्स का कोई झंझट नहीं है।
जस्ट सिंपली वर्क। तो ये हमारी है फिफ्थ शेप, मतलब हम इसको कंप्लीट कर रहे हैं। मुझे रेक्टेंगल में था तो रेक्टेंगल में ही कुछ ऐसा डिज़ाइन चाहिए था जिससे इसका लुक थोड़ा लंबा लंबा लगे और वो बहुत ज़्यादा जो है ना आई कैचिंग हो, और आई कैचिंग लुक हमारा बना भी है। अब ये मैंने दो लेग्स की तरह से बनाए हैं फ्रेंड्स, तो आप देखिए बहुत प्यारा सा लग रहा है ना Mural Art ये हमारा। और ये जो आर्ट है ना फ्रेंड्स, ये आप जस्ट कुर्तीज़ पर बना सकते हैं, दुपट्टाज पर, स्कर्ट्स पर, sarees पर भी बना सकते हैं, क्योंकि इस तरह के बॉक्सेस का वर्क ना बहुत जो है ना मिलता है, बहुत fashion में है। सो ये देखिए, ये अब हम हाथ ड्रॉ कर रहे हैं और हाथ भी बहुत सिंपल है। यहाँ पर तो आपको कोई ट्रेसिंग की भी ज़रूरत नहीं है, किसी भी तरह के फीचर्स बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इतना इजी वर्क है, आप लोग जब ये करेंगे तब आप इसको समझेंगे और बहुत ज़्यादा ना ये फटाफट बनने वाला वर्क है। तो अब ये यहाँ पर मैं क्या बना रही हूँ, अब आप देखिए ये बना रही हूँ इसके सर पर रखा हुआ एक घड़ा, यानी कि मटका जिसमें हम पानी भरते हैं। सो वो मैं यहाँ पर बना रही हूँ और इसको किस तरह से पकड़ेंगी हमारी ये गर्ल, गर्ल ही कहेंगे फ्रेंड्स इसको, Mural Art है तो आ, क्या, लेकिन हमने जो फिगर बनाई है ना ये कुछ ऐसी ही है कि ये स्कर्ट पहने हुई है। बच्चे भी बहुत इजीली कर सकते हैं, उनको भी आप ये सिखा सकते हैं। सो इस तरह से ये देखिए हमारी ये फिगर कंप्लीट हुई और कंप्लीशन के बाद आप चाहें तो इसमें एक जो शेड है एक और आप इसमें लेयर दे सकते हैं golden colour की, लेकिन मैं ज़्यादा कलर नहीं लगा रही हूँ, कहीं हार्ड ना हो जाए। वैसे हार्ड अभी तक हुआ नहीं मेरा ये dupatta, आप सभी के सामने है। और देखिए यहाँ मैंने वाइट कलर का यूज़ किया है और वाइट कलर से सिर्फ और सिर्फ मैंने यहाँ पर जो है ना एक अंदर अंदर आउटलाइन दी है। ये बहुत खूबसूरत लग रही थी, हमारे बॉक्स को हाईलाइट कर रही थी। और फ्रेंड्स अगर ब्लैक कलर थोड़ा बहुत शेड मर्ज भी हो जाता है ना तो कोई बात नहीं, क्योंकि इस तरह के आर्ट्स में ना ये चीज़ नेचुरल लगती है और आर्टिफिशियल लुक नहीं आता है आपकी painting में। सो वीडियो आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट सेक्शन में बता दिया करें फ्रेंड्स, और आपको किस किस टॉपिक पर और वीडियोस चाहिए ये भी मुझे प्लीज़ जल्दी जल्दी बताया कीजिए, ताकि मैं आपकी पसंद के टॉपिक्स ला सकूं और आप ही की पसंद का वर्क कर सकूं। तो ये देखिए तीन फिगर मैंने बनाई है, तीन फिगर दूसरी साइड होंगी और इस तरह से हमारा dupatta होगा कंप्लीट। सो, कैसा लगा आपको, कैसी लगी आपको वीडियो, पसंद आई है तो लाइक कर दीजिएगा।
फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ बहुत सारा शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रख लीजिए। बहुत सारी अपकमिंग वीडियोस हैं, वो सब भी तो आपको देखनी है, उनकी नोटिफिकेशन भी तो आपको चाहिए। सो बने रहिएगा मेरे साथ Art Factory PD चैनल पर। Fabric painting की और भी टेक्निक सीखिएगा ज़रूर, वही काम आएंगी। वो सब टेक्निक सीखने के लिए आप राइट साइड में क्लिक कीजिए और रोज़ का फ्लावर सीखने के लिए आप लेफ़्ट साइड में क्लिक कीजिए।